हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope you guys are doing well. तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा इस वीडियो का वो रहेगा हाउ डू वी डिसाइड कि हम किसे वोट करेंगे आने वाले अपकमिंग असेंबली इलेक्शंस के लिए। तो Jharkhand में और Maharashtra में इलेक्शंस होने वाले हैं। तो आप सभी से मेरा यही निवेदन है कि जो भी वोटर्स एलिजिबल हैं वोट करने के लिए, सबसे पहले तो आप अपना वोट का आप, आप अपना वोट कास्ट करने ज़रूर से जाइएगा, ठीक है। सारे कामों को परे रखिएगा, पहले इस काम को ज़रूर से फिनिश करिएगा, ठीक है, बिकॉज़ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बेसिकली आने वाला जो हमारा समय होगा वो आपके वोट के ऊपर ही डिपेंड होता है, ठीक है। तो कि जैसे कि हम किस गवर्नमेंट को लाएंगे, कौन सी गवर्नमेंट हमारे लिए बेस्ट पॉलिसीज़ ला सकती है, राइट। तो इसी वजह से हमारा आने वाला समय जो है वो आप किस तरीके के गवर्नमेंट को, किस candidate को जितवा के आओगे उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आपसे यही निवेदन है कि जैसे कि हम हमने अभी डिस्कस किया कि हमारा आने वाला समय जो है वो इन्हीं व्यक्तियों पे डिपेंड होगा, तो क्यों ना हम सोच समझ के अपना वोट को कास्ट करें, ठीक है। आप सारे पार्टीज़ को एनालाइज कीजिए, ठीक है, चाहे वो Maharashtra में जो भी कैंडिडेट्स हो या फिर Jharkhand में जो भी कैंडिडेट्स हो, आप सभी पार्टीज़ को एनालाइज कीजिए। आपके क्षेत्र से जो कैंडिडेट्स कॉन्टेस्ट कर रहे हैं उनको एनालाइज कीजिए कि आपके एरिया में उस candidate का क्या रिकॉर्ड रहा है, वो लोगों से कैसे पेश आते हैं, ठीक है, पिछले समय में उन्होंने क्या काम किया है, राइट। तो सोच समझ के बहुत ज़्यादा वोट दीजिएगा एंड एक ऐसे पार्टी या फिर candidate को वोट दीजिएगा जो कि देश हित को सबसे ऊपर रखे, ठीक है, ना कि अपने पर्सनल मोटिव्स को सबसे आगे रखे। तो देश हित के लिए जो काम करेगा उस candidate को, उस पार्टी को वोट कीजिए, ठीक है। देश हित के लिए काम करने वाला अब ये क्या होता है, तो जैसे कि आपको कर्नाटका गवर्नमेंट का अगर मैं एग्जांपल दूं, ठीक है, तो उन्होंने वोटर्स को लुभाने के लिए कुछ स्कीम्स को उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है ना, फ्री ट्रांसपोर्ट सर्विसेज दी वुमेन के लिए, और हर महीने वुमेन को पैसे उन्होंने जो है दिए, ढाई हज़ार, दो हज़ार, जो भी पर्टिकुलर अमाउंट था उन्होंने वो हर महीने देने का वादा किया। एंड बाकी जो है फ्री इलेक्ट्रिसिटी देने का उन्होंने वादा किया। तो बेसिकली ठीक है, आप लोग लोगों के लिए काम कर रहे हो, बट कहीं ना कहीं ऐसे स्कीम्स जो हैं वो आपके फाइनेंशियल रिसोर्सेज पे वित्तीय घाटा ला सकती हैं, राइट। आपके जो रिसोर्सेज हैं फाइनेंस को मेंटेन करने के लिए वो आपको पहले से ही कम होते हैं मेंटे पूरा का पूरा स्टेट मैनेज करने के लिए, उसमें आप ऐसे नुकसानदायक स्कीम्स को ला के इंट्रोड्यूस करके बस लोगों को अपने तरफ अट्रैक्ट करने के लिए आप जो हैं ऐसे स्कीम्स को जब इंट्रोड्यूस करते हैं तो वो देश हित के लिए या फिर आपके स्टेट के हित में नहीं होता है, राइट? वो आपके खुद के पार्टी के हित के लिए हो जाता है, है ना? चाहे वो कोई भी पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो, वो अब एक दूसरे को देख के सभी लोग ऐसे ऐसे स्कीम्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है? वो ये नहीं सोच रहे हैं कि देश हित या फिर उस पर्टिकुलर स्टेट का इसमें हित है या नहीं, है ना? बिकॉज़ बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बर्डन हो जाता है उस पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर अगर वो ऐसे फ्री की स्कीम्स बांटते चलते हो, या फिर पूरे देश की अगर हम बात करें, अगर ऐसी फ्री की स्कीम्स हम बांटते हुए चलते हैं तो ऑफ कोर्स बर्डन तो बढ़ जाता है। आप कैंडिडेट्स को जो हैं सोच समझ के वोट कीजिएगा, ठीक है? अगर आपको स्कीम्स इंट्रोड्यूस ही करनी है तो ऐसी स्कीम्स इंट्रोड्यूस कीजिए जिसे लोग कमाने का ज़रिया बना पाएँ, लोगों की इनकम अच्छी हो, लोगों की लाइफस्टाइल अच्छी हो सके। आप फ्री में लोगों को पैसे बांट के, फ्री में स्कीम्स दे के आप लोगों को और ज़्यादा आलसी बना रहे हो, ठीक है? तो इससे आपके स्टेट का तो फाइनेंशियल लॉस है ही, और आपके जो ह्यूमन रिसोर्सेस हैं, आपके स्टेट के, आपके कंट्री के लोग जो हैं वो आलसी बनते हुए जा रहे हैं बिकॉज़ उन्हें फ्री में जो है पैसे स्कीम्स के ज़रिए मिलते जा रहे हैं, ठीक है? तो वो कोई बंदा काम क्यों ही करेगा इसके बाद से। तो सबसे पहले तो इसको ध्यान में रखते हुए जो है आप अपना वोट कास्ट कीजिए, और जो भी पार्टीज़ ऐसे बेतुकी स्कीम्स को जो है इंट्रोड्यूस करती हैं, चाहे वो कोई भी पार्टी हो, आपकी नेशनल लेवल हो, स्टेट लेवल पार्टी हो, प्लीज़ उसे जो है आप उन कैंडिडेट्स को कह दीजिए कि हम आपके पार्टी को सपोर्ट नहीं करेंगे अगर आप ऐसी फालतू सी बेतुकी सी स्कीम्स अगर इंट्रोड्यूस करते हो जो कि स्टेट के लिए, पूरे देश के लिए हानिकारक हो सकती है, हमारे फाइनेंशियल बर्डन को इंक्रीज़ कर सकती है, ऐसी स्कीम्स हमें नहीं चाहिए। अगर सच्ची में अपने लोगों को आप भला चाहते हो तो ऐसी स्कीम्स को इंट्रोड्यूस कीजिए जो आपकी लाइफस्टाइल को अच्छा करे, जो आपकी इनकम को अच्छा करे, जो आपके नॉलेज को बढ़ाए, जो आपको स्किल्ड बनाए, ऐसी स्कीम्स को लाइए, ठीक है? सो बस मेरी आप सभी से यही दरख्वास्त है कि आप ध्यान से please be very careful while choosing the candidate. आप जैसे कि आप देख सकते हो जम्मू कश्मीर में जैसे ही नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो है पार्टी विन हुई है, उसी पर्टिकुलर फर्स्ट डे से जब से चीफ मिनिस्टर जी ने वहाँ के अपना शपथ लिया है, तभी से ही जो है आतंकवादी वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए, ठीक है। हर रोज़ मैं तो न्यूज़ में पढ़ रहा हूँ कि मिलिट्री का झड़प चल रहा है, ये आतंकवादी मारा गया, हमारे मिलिट्री पर्सनल इंजर हो गए।
जब जम्मू कश्मीर का जो है इलेक्शन नहीं हुआ था, ठीक है, आर्टिकल 370 को विड्रॉ कर दिया गया था, तब से लेके और जब तक इलेक्शन थे तब तक हालात कई ज़्यादा हद तक काबू में आ चुके थे। ऐसे इंसिडेंट्स होते थे, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं होते थे इंसिडेंट्स, बट बहुत ही कंट्रोल्ड तरीके से वहाँ पे आ, सारे ऑपरेशंस को किया जाता था। बहुत रेयरली कहीं ऐसे इंसिडेंट्स देखे जाते थे। बट जैसे ही ये लोग आए, अब पता नहीं इनका क्या है, ये लोग टेररिस्ट से मिले हुए हैं या फिर इनकी अक्षमता है कि वो चीज़ों को संभाल नहीं सकते हैं। अब ये तो वहाँ के लोग ही जाने, बिकॉज़ अब उन्होंने उन अब उन्होंने ऐसी गवर्नमेंट को इलेक्ट कर दिया है। अब वहाँ के लोग भी शायद ऐसे ही चाहते होंगे कि हमें भी ऐसी ही गवर्नमेंट चाहिए जो टेररिज्म को बढ़ावा दे, जो कि हर रोज़ दंगे फसाद करवा दे, है ना, जो टेररिस्ट्स को सपोर्ट करे। अब वहाँ की जनता यही चाहती है कश्मीर की लोग, तो ठीक है भाई, आ गए ऐसे लोग। तो आप अपने स्टेट में कौन सी गवर्नमेंट को चाहते हो, वो क्या काम कर चुकी है, उसका एजेंडा क्या है, वो सारी चीज़ों को देख के प्लीज़ आप ध्यान से वोट कीजिएगा, ठीक है। तो आई होप आप बहुत ही शार्प माइंड से आप जो है अपने candidate को इलेक्ट करेंगे, ठीक है जी। सो अगली मुलाकात होगी अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।